नहीं करेंगे तो आपकी कंपनी नेक्स्ट लेवल जा ही नहीं पाएगी। फेल करने में सबसे बड़ा महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं, इसीलिए ये आइडेंटिफाई करना कि आपकी कंपनी में ऐसे लोग बिल्कुल भी ना हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर अमित माहेश्वरी, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम है। आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं ना, ये विषय बहुत गंभीर है हर उस बिजनेस ओनर के लिए जो अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना चाहता है, अपने प्रोजेक्ट में सक्सेस हासिल करना चाहता है। कई बार आपने देखा है कि कंपनी फेल हो जाती है या कंपनी का प्रोजेक्ट फेल हो जाता है, उसके पीछे ऐसे क्या कारण होते हैं। कई बार यह भी देखा गया है कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, प्रोडक्ट मार्केट में बहुत कॉम्पिटेटिव है, प्रोडक्ट की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बहुत ज़बरदस्त है और कंज्यूमर को ठीक तरीके से उस प्रोडक्ट तक यदि पहुंचाया जाए तो वो प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार भी है। सब कुछ बहुत अच्छा है और कंपनी की पूरी प्लानिंग बहुत बेहतर तरीके से होने के बाद भी वो कंपनी फेल हो जाती है या कंपनी का प्रोजेक्ट फेल हो जाता है। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कंपनी की टीम। देखिए फ्रेंड्स कि कितना भी अच्छा बिजनेस प्लान आप बना लें, उस प्लान का एग्जीक्यूशन जो होगा ना वो टीम के माध्यम से होगा, और अगर टीम बेहतर परफॉर्म नहीं करेगी तो आपका बेहतर से बेहतर प्रोजेक्ट या बेहतर से बेहतर कंपनी भी फेल हो जाएगी। आज इसी विषय पर मैं बात करने वाला हूं कि वो कौन से ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से कंपनी फेल हो जाती है। सबसे पहला जो कारण है वो आपके एम्प्लॉयज़ का एटीट्यूड है। मैंने देखा कि बहुत सारी कंपनीज में ना एम्प्लॉयज़ का एटीट्यूड ऐसा होता है कि मी फर्स्ट मी फर्स्ट, वो हमेशा पहले अपने बारे में सोचते हैं। वो ये सोचते हैं कि मुझे जो सैलरी मिल रही है वो तो मेरा हक और ईमान है, इसके अलावा ऊपर से मैं क्या कमा सकता हूँ। ऐसे में वो ऐसी सांठगांठ करते हैं जिससे आपके बिजनेस में बहुत अधिक लीकेज होने लग जाती है। और ध्यान रखिए, एक पानी की पाइपलाइन में यदि लीकेज बढ़ती चली जाए ना तो पानी कभी भी वहां नहीं उतना पहुंच सकता जितना आप पहुंचाना चाहते हैं। ऐसा मैंने कई कंपनीज में देखा है। मेरे एक फ्रेंड की सॉफ्टवेयर की कंपनी है, वो कस्टमर की ज़रूरत के हिसाब से कस्टमाइज सॉफ्टवेयर बनाते हैं और कस्टमर को एक सॉफ्टवेयर बनाने के बाद उसका एक प्राइस देते हैं और प्राइस पर वो डील क्लोज करते हैं। तो वो लीड जनरेट करने के लिए, कस्टमर एक्विजिशन के लिए बहुत अधिक मार्केटिंग करते हैं और मार्केटिंग से जो लीड आती हैं वो लीड सेल्स मैनेजर को दी जाती है। तो उनकी कंपनी का एक सेल्स मैनेजर जो लीड मैनेजर के साथ मिलकर उनकी कंपनी के साथ फ्रॉड कर रहा था। किस तरह से? वो कंपनी से आई हुई लीड्स के पास जब मीटिंग के लिए जाता था, सॉफ्टवेयर दिखाने के लिए जाता था, सॉफ्टवेयर की एक्सप्लेनेशन देने जाता था, तो वो कंपनी के सॉफ्टवेयर जिसकी कीमत पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये थी, उनसे क्लाइंट से कहता था कि सर ये जो पंद्रह हज़ार का सॉफ्टवेयर है अगर ये आपको पसंद है तो मैं ये आपको केवल पाँच हज़ार रुपये में इसका क्रैक वर्जन दे दूंगा। ये पच्चीस हज़ार का सॉफ्टवेयर है इसका दस हज़ार में मैं क्रैक वर्जन दे दूंगा। फ्रेंड्स, एक छोटे से लालच की वजह से उस कंपनी का सेल्स का वॉल्यूम लगातार गिरता जा रहा था और उस व्यक्ति ने ऐसी साठगांठ कर ली थी कि काम करने में सबसे ज़्यादा आगे निकलता था। देखा गया तो उसका रिजल्ट बिल्कुल धीरे धीरे खराब होता गया। इसीलिए फ्रेंड्स ये ज़रूरी है, आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है कि कहीं आपकी कंपनी में ऐसी लीकेज तो नहीं है जो आपके लोग मी फर्स्ट मी फर्स्ट के आधार पर आपकी कंपनी के साथ चीटिंग कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो सबसे पहले उस लीकेज को बंद करना होगा, तभी आपकी कंपनी या आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुली रन हो पाएगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो क्या है, non supportive attitude in team. अभी टीम के बीच में ना कोऑर्डिनेशन बहुत बेहतर नहीं होता। मतलब आप जानते हैं कि पूरे बिजनेस में सेल्स के प्रोसेस में, प्रोडक्शन के प्रोसेस से लेकर एग्जीक्यूशन तक पूरी की पूरी टीम का कोऑर्डिनेशन चाहिए। जैसे लीड जनरेट करने वाला व्यक्ति जब लीड को जनरेट करता है तो लीड जनरेट करने के बाद वो लीड मार्केटिंग वाले के पास पहुंचती है ताकि मार्केटिंग वाला व्यक्ति ठीक तरीके से प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन कंज्यूमर को दे सके और जो इंटरेस्टेड कंज्यूमर हैं उनको इनवाइट करके या उनके यहाँ विजिट करके आपका जो सेल्स का पर्सन है वो डील को क्लोज करता है। लेकिन यहाँ आपस में अगर लोगों का कोऑर्डिनेशन अच्छा नहीं होगा, टीम में मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा, तब भी आपकी कंपनी के फेल या आपके प्रोजेक्ट के फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। इसलिए ज़रूर ध्यान दें कि आपकी कंपनी में कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी टीम में नॉन सपोर्टिव एटीट्यूड है। अगर ऐसा है तो अपने कंपनी के कल्चर को डेवलप करें, वहां पॉजिटिव एटीट्यूड लोगों के अंदर डेवलप करें ताकि वो एक दूसरे की सपोर्ट के साथ, टीम भावना के साथ काम कर सके, तभी आपका प्रोजेक्ट या आपकी कंपनी सफलता हासिल करेगी। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, नॉन लर्निंग एटीट्यूड। कई बार ये देखा गया है कि कंपनी के एम्प्लॉयज में ना लर्निंग कैपेबिलिटी तो होती है पर उनका एटीट्यूड नहीं होता किसी भी चीज़ को सीखने के लिए। अगर वो नई नई चीज़ों को नहीं सीखेंगे, नए तरीकों को अडॉप्ट नहीं करेंगे, कंपनी में नए मेथड्स को इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, तो आपकी कंपनी नेक्स्ट लेवल जा ही नहीं पाएगी। नॉन लर्निंग एटीट्यूड होने की वजह से आपके लोग कुछ सीखते नहीं हैं और आपके कॉम्पिटिटर नई नई चीज़ों को सीखकर आपसे आगे निकल जाते हैं। तो आपको ये ज़रूर देखना होगा कि आपकी कंपनी में ऐसे लोग बिल्कुल भी ना हों जो नॉन लर्निंग एटीट्यूड के हों। अगर उनका लर्निंग एटीट्यूड होगा तो आपकी कंपनी और आपका प्रोजेक्ट ज़रूर कामयाब होगा। And the next and most important thing, किसी भी बिजनेस को सक्सेस की ओर ले जाने के लिए या किसी भी प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी है कि आपकी कंपनी का विजन, आपकी कंपनी का मिशन, आपकी कंपनी के गोल पहले से डिफाइन हो और आपकी टीम भी उन्हीं गोल, उन्हीं विजन और उन्हीं मिशन को साथ लेकर निरंतर प्रगति की ओर आगे बढ़ने के लिए आपके साथ कदम से कदम मिलाकर आगे चलें। लेकिन कई बार ये देखा गया है कि कंपनी में कुछ ऐसे एम्प्लॉयज आ जाते हैं जिनको कंपनी के विजन से, कंपनी के मिशन से, कंपनी के गोल से कोई लेना देना नहीं होता। वो तो सिर्फ ये सोचते हैं कि मैं कैसे अपना भला कर सकता हूं, मैं कैसे अपना फायदा कर सकता हूं। ऐसे में वो गलतियां करने से भी नहीं चूकते वो काम करने से भी नहीं चूकते जिसके छोटे से लाभ के चक्कर में कंपनी को लाखों का नुकसान हो सकता है। और ऐसे लोग आपके मिशन को फेल करने में सबसे बड़ा महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। इसीलिए ये आइडेंटिफाई करना कि आपकी कंपनी में कहीं ऐसे लोग तो नहीं हैं जो आपके विजन, आपके मिशन और आपके गोल में आपका साथ देने के लिए तैयार नहीं है, और यदि ऐसे लोग हैं तो उन्हें आइडेंटिफाई करें और उनको फायर करें। फ्रेंड्स, किसी भी बिजनेस में या किसी भी प्रोजेक्ट में अगर सक्सेस हासिल करनी है ना, तो आपकी टीम बहुत बेहतर होनी चाहिए, टीम का कल्चर बहुत बेहतर होना चाहिए, टीम में लर्निंग कैपेबिलिटी बहुत अधिक होनी चाहिए, टीम में स्पिरिट होनी चाहिए, टीम में कॉपरेशन होना चाहिए, टीम में लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए और टीम में सपोर्टिव एटीट्यूड होना चाहिए। अगर ये गुण आपकी कंपनी में या आपके प्रोजेक्ट में आपके एम्प्लॉयज़ के हैं तो आपकी जीत निश्चित है। हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड एक बड़ी कंपनी केवल इसलिए बन पाई क्योंकि हमारी कंपनी के एम्प्लॉयज़ के अंदर वो एटीट्यूड है, हमारी कंपनी के एम्प्लॉयज़ के अंदर वो जोश है, वो जज्बा है, वो जुनून है कि हमें कंपनी के लक्ष्य को हासिल करना है और अपनी ही कंपनी में अपनी ग्रोथ को लगातार प्रोग्रेस की ओर लेकर जाना है। इसी वजह से आज हम पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम रन कर रहे हैं। अगर आपकी कंपनी में भी इस तरह के लोग हैं और उनका एटीट्यूड है तो आसानी से आप भी अपनी कंपनी को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। इसके अलावा आपके बिजनेस की ग्रोथ को लेकर आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आने वाले वीडियो में हम उस टॉपिक को जरूर कवर करेंगे। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।